Hello everyone, welcome to Study for Success. दोस्तों, आज है 13 दिसंबर और 13 दिसंबर से current affairs से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं सभी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? इस बार मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री मोहन यादव बने हैं। Option C doctor Mohan Yadav right answer है। मोहन यादव होंगे एमपी के नए सीएम। डॉक्टर मोहन यादव मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बने हैं। एमपी विधानसभा चुनाव 2023 में उन्होंने उज्जैन दक्षिण विधानसभा सीट से कांग्रेस के चेतन प्रेम नारायण यादव के खिलाफ चुनाव लड़ा और भारी मतों से जीत हासिल की है। वे 2013 में पहली बार विधायक बने थे, जबकि 2018 में दूसरी बार विधायक चुने गए थे। इस बार वो तीसरी बार चुनाव जीते हैं। इससे पहले वो शिवराज सरकार में कैबिनेट मंत्री भी थे। उन्होंने छात्र राजनीति से अपने करियर की शुरुआत की थी। यहाँ पर बात करें डॉक्टर मोहन यादव की तो जो पीएचडी कर चुके हैं, ये उज्जैन दक्षिण सीट से विधायक हैं और साथ ही साथ इन्हें अमेरिका में भी सम्मानित किया गया था और काफ़ी अच्छा इन्होंने काम किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश की सेना ने एशियन महिला शांति सैनिकों के लिए टेबल टॉप अभ्यास आयोजित किया है? Option C Bharat right answer है। मलेशिया ने भारतीय नागरिकों को वीज़ा मुक्त प्रवेश की अनुमति दी। भारत सोशल मीडिया के लिए सख्त आयु सत्यापन योजना बना रहा है। भारत ने 2023-24 में रिकॉर्ड इकतालीस हज़ार दस पेटेंट कराए हैं। भारत को लगातार तीसरी बार एआईबीडी का अध्यक्ष चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी क्यूएस स्थिरता रैंकिंग में भारत का कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष पर रहा है? ऑप्शन बी दिल्ली विश्वविद्यालय राइट आंसर है। ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स में डेनमार्क शीर्ष पर रहा है। हंगर इंडेक्स 2023 में भारत 111वें स्थान पर रहा है। टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी शीर्ष पर है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में स्विट्जरलैंड शीर्ष पर रहा है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में सिंगापुर शीर्ष पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिला प्रशासन द्वारा सुचित्वा थीरम परियोजना शुरू की गई है? Option C Kozhikode right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने इंटरनेशनल स्टूडेंट्स फंड्स दोगुना किया है?
हाल ही में कनाडा देश ने इंटरनेशनल स्टूडेंट्स फंड दोगुना किया है। Option B Canada right answer है। भारत ने कनाडा के साथ ई वीज़ा सेवाएँ फिर से शुरू कर दी है। कनाडा ने इटली को टू जीरो से हराकर बिली जीन किंग कप का खिताब जीता। कनाडा की डेनियल मैकगाहे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर बनी है। कनाडा ने वैश्विक पर्यावरण सुविधा की सातवीं असेंबली की मेजबानी की। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे कर्मवीर चक्र पदक से सम्मानित किया गया है? हाल ही में डॉक्टर हेमचंद्रन रवि कुमार को कर्मवीर चक्र पदक से सम्मानित किया गया। Option C doctor Hemachandran Ravi Kumar right answer है। विस्थापित बच्चों को शिक्षित करने के लिए अब्दुल्लाही मिरे ने यूएन नॉनसेन पुरस्कार जीता है। Satyajit Ray lifetime achievement award से माइकल डगलस को सम्मानित किया गया। शिक्षा के लिए वाइस पुरस्कार सफीना हुसैन ने जीता है। 2023 का बकर पुरस्कार पॉल लिच को दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पर्यटन मंत्रालय कहाँ संगीत उत्सव कृष्णवेणी संगीत निर्जनम आयोजित कर रहा है? हाल ही में पर्यटन मंत्रालय विजयवाड़ा में संगीत उत्सव कृष्णवेणी संगीत निर्जनम आयोजित कर रहा है। Option B Vijayawada right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आरबीआई ने स्वास्थ्य सेवा और शिक्षा के लिए यूपीआई की सीमा बढ़ाकर कितने लाख कर दी है? हाल ही में आरबीआई ने स्वास्थ्य सेवा और शिक्षा के लिए यूपीआई की सीमा बढ़ाकर पाँच लाख कर दी है। ऑप्शन सी पाँच लाख राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? राजस्थान के नए मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा जी बने हैं। Option A Bhajan Lal Sharma right answer है। तो देखिए दोस्तों, यह है भजन लाल शर्मा जो कि हमारे राजस्थान के सीएम बने हैं, मुख्यमंत्री बने हैं। भजन लाल शर्मा राजस्थान के नए सीएम होंगे। सांगानेर विधानसभा सीट से विधायक हैं, पहली बार विधायक बने हैं। बीजेपी के प्रदेश महासचिव है, छप्पन साल के हैं। वो भरतपुर के रहने वाले हैं। बाहरी होने के आरोप के बावजूद सांगानेर से बड़े अंतर से जीत दर्ज की। कांग्रेस के पुष्पेंद्र भारद्वाज को भजन लाल ने अड़तालीस हजार इक्यासी वोटों से हराया। उन्हें संघ और संगठन दोनों का करीबी माना जाता है। पूर्व सीएम वसुंधरा राजे ने उन, उनके नाम का प्रस्ताव रखा और इस पर सर्वसम्मति से चुन लिया गया। भजनलाल शर्मा के समर्थकों में खुशी की लहर है। वो ब्राह्मण समाज से आते हैं। Thanks for watching my video. दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल Study for Success को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।